हेलो गाइज दिस एंडी बैक अगनी एनादर इंट्रिस्टिंग वीडियो औन हाव तो सेट अप यूर वर्ट्वाल लैब हैकिंग के लिए हमें वर्ट्वाल लैब की जरुवत होती है क्यों हम तो मतलब और्जिनल आटक तो नहीं कर सकते ना तो उसमें बहुत कुछ हो सकती है तो आज हम वर्ट्वाल लेट प्रेयट करने के क्योंकि हैकर के लिए वर्ट्वाल लैब बहुत जरुवत होती है जहां पर इसको करना परता है तो चलिए शूर करते हैं, पहले हमें ब्राउजर ओपन करना है, वहां पर प्राइरोट ओएस डालना है, पहले ही आजाएगा उसका साइट, उसमें गुस कर, हमें डाउनलोड पर जाना है, और यहां पर सिकुरिटी नाम का टैब होगा, उसमें जाकर हमें आयोसो डाउनलोड करने, यह default वाला ही कर लेते हैं, यह पर direct डाउनलोड कर के आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसको आप आप अपने करने वाला हूं So, यह है मेरा ISO जो मैंने डाउनलोड किया है, जो आपको डाउनलोड करने के बाद मिल जाएगा, So, यह हम virtual में install करने वाले है, यह हमें एक VMR वाक्स्टेशन की जरुवत है, वो भी हमें मिल जाएगा, ब्राउजर पर जाके वाक्स्टेशन डाउनलोड, फिर पहली आजाएगे उसका साइट, अभी इसका 15.5 भर्जन चल दा है, तो हम ये लिनक्स के लिए, विन्दोस के लिए, तो हम अगर विन्दोस में आप चला रह जासे कि मैं अभी विन्दोस पे हूँ, तो मैं ये वाला डाउनलोड करूँगा, अगर आपको लिनक्स में जरु रहत हो तो ये वाला चाहिए आपको, आपको यहाँ पर डाउनलोड करके इसको डाउनलोड कर सकता हूँ, ठीक है, मैंना अल्डरी डाउनलोड कर चुका हू जो next next करते जाए और यह install हो जाएगा जो आसान सी चीज है so मैंने अब मैं ISO इंस्टॉल करना सिखा हूँगा यहाँ पर so मैंने अभी अल्रेडी इंस्टॉल कर चुका हूँ so इसको मैं open करूँगा so basically मेरे यहाँ पर दोनों OS इंस्टॉल कर चुका हूँ तो अब निया OS में इंस्टॉल करूँगा जो कि पैरोट OS है तो अब मैं न्यू वर्च्वल मेशिन पर जाओँगा कस्टम पर जाओँगा next next and then मुझे वो ISO सिलेक्ट करना जो पैरोट का ISO हमने डाउनलोड किया था तो हम यहाँ पर जाके उसको सिलेक्ट कर लेते हैं फिर यहाँ पर ऑटोमेटिकल इसको डीटेक्ट नहीं कर पाएगा यह कौन सी OS पर चल लिए है इसलिए हमें इसको मैनुवली डीटेक्ट करना पड़ेगा और यहाँ पर डेवियन सिलेक्ट करना है हमें क्योंकि पैरोट इस डेवियन वस्ट है जो आप यहाँ पर ब्राउजर रन करके देख सकते हो ठीक है यहां पर दिखाया गया है सापसा पैर्टो एक्स इस डेवियन बेस्ट फोकस्ट अन डेवियन बेस्ट ठीक है अब नेक्स दबाते हैं और यह वर्चुल मेशिन का हम नाम देंगे पैरोट अब नेक्स टीक है इसको कहां पर सेफ करना है यह आप अपनी मर्जी से जहां पर भी चाहिए सेफ कर सकते हैं इस वर्चुल मेशिन को जो इंस्ट्रॉल करने के बाद जो साइज होगा इसका ओ कहां पर सेफ होगा यह पूछ रहे है ठीक है तो मैं यहां पर रख दूंगा इस राइजन के ऊपर चल लए उसमें फोर कोर्स है सो मैं दोनों को यहां पर दे देता हूं ठीक है सो नेक्स दे देते हैं सॉरी यहाँ पर देना है आपको दोनों कोर्स ठीक है अब नेक्स देना है आपको बेसिकलिया अगर आपको प्रोसेसर उतना हाइए नहीं है तो दोनों पर ही छोड़ दीजिए मिनिमाम दो दो अप रखी दीजिए इसको क्योंकि अगर एक दे दो तो बहुत स्लो हो जाएगा ठीक है तो अब हमें RAM select करना है इसका कितना RAM इसको लगेगा जैसे कि उसका virtual में हम जो प्रोसेसर दे चुके है उसका तो अब हमें उसका RAM लगाना है जैसे कि default 2GB में run होगा तो मेरा तो 8GB RAM इसलिए मैं थोड़ा ज्यादा दे रहा हूँ आप अपनी RAM की मुताबिक दे देना इसको जैसे कि मैं 2500 भी दे रहा हूँ उसको अगर आपका RAM 4GB है तो इसमें थोड़ी दिक्कत होगा दो जी अगर आप इसको दे दे तो ज्यादा तक Windows 10 4G में चलाना एक एक हार्ट काम होता है उसके अंदर अगर एक virtual machine रन करो तो कुछ बचे गाई नहीं उसका RAM तो ठीक है तो Windows 10 में 8GB RAM तो चाहिए आपको और अगर Windows 7 8 होगा तो उसमें 4GB में भी आप रन कर सकते हो उसको पर उसमें RAM थोड़ा कम दे देना आपकी मुताबिक आप यहां पर प्रोसेस टाक्स मैनेजर खोल के यहां पर देख लेना कि स्टेवल में कितना RAM आपको यह कॉंस्यूम कर रहा है ठीक है तो उसकी मुताबि बहुत सारे RAM अभी भी मेरा फ्री रहेंगे तो ऐसे आप एक calculate करके देख सकतो कि कितना RAM आपका फ्री रहेगा और कितना 80% को ऊपर मत देना ठीक है तो स्लो हो जाएगा 80-90 के बीच में उसको मत रंगना 80 के कम देना उसको मतलब आपका virtual machine रान होने के बाद आपका RAM 80 में मत पहुचने देना ठीक है ऐसे calculate करके देना तो अब मैं next कर जाओंगा यह सब default में ही रहने दो अब यहां पर हमें डिक्स अलोकेट करना है इसके लिए मैं 30 GB दे देता हूं ठीक है इसको अगर आपका हार्ट डिक्स में स्पेस उतना ज्यादा नहीं है तो आप कम भी दे सकता हूं पर मीनिमम पंदरा जी भी आप दे ही देना ठीक है अब next अब अब फिनिश हो जाए गई है सो आप हम इसको रान करने वाले है ठीक है तो पावर अंद वर्चुल मेशिन हम इसको इंस्टॉल करना है ठीक है तो हम यहां पर जाएंगे फिर स्टैंडर्ड इंस्टॉलर पर जाएंगे जैसे कि वर्चुल में रान हो रही है उपने रिसोर्स नहीं है तो यह थोड़ा स्लो होगा आपके मेन कम्प्यूटर से पर एक आसान चीज किया है इसमें आप बहुत सारे OS रान कर सकता है आपका रहाम अगर कुछ अच्छा हो तो मेरा यहां पर जो रीजिन है कीवर्ड कॉन्फिगरेशन अमेरिकन में ही रखता हूं डिफॉल्ट और एक चीज की आपका अगर इंटल का प्रोसेसर है तो बायस में जाकर आपको एक वर्ट्वालिजेशन टेकनोलीजी ओन करना पदता है ठीक है तो अब कैसे आपको पता चलेगा कि कहां पर हो तो यहां पर अगर दिखा रहा है वर्ट्वालिजेशन मेरा एनेवल्ड है त तो बायस में जाकर अगर इंटल का प्रोसेसर है तो वर्ट्वालिजेशन अन कर लेना और अगर एमडी का है तो उसमें भी एक ऑप्शन है ठीक हो आप इंटरनेट पर देख सकता है आपके मादरवोर्ड की टाइप के जैसा उसमें फंक्शनलाइटी आती है तो आप मादर पासवर्ड देने है ठीक है जो आप अपनी मर्जी से दे सकते हो कोई बात नहीं फिर टैब दबाना है और जब ही कंटिनु में आएगा अब इंटर दबाना फिर मुझे फिर सी इसको रिटाइप करना जो पहले हमें पासवर्ड दिया है अब कंटिनु दबाना है अब हमें एक यूजर खोलना है जहां पर हम काम करेंगे जैसे कि हमारा निव यूजर होगा सिलिपन अब तैब दबाना है कंटिनु पर लाना है अब यूजर के लिए हमें पासवर्ड चाहिए रूट के लिए एक अलग पासवर्ड हुआ कि रूट तेक अलग यूजर है जो की लिनक्स में उन रूट होती है ठीक है तो अगर आप अब मेरा पासवर्ड पूछ रहा है पहले तो रूट का पासवर्ड हमने दिया था अब इसका पासवर्ड हमें पूछ रहा है वह आप दे दो अपने मतावी कंटिनू करके ठीक है अब यह कुछ काम करेगा अपने अंदर डिक्स बगरा सब कुछ चेक करेगा फिर इंस्टॉल स्टार्ट होगा अब गाइड़ी रहना तो क्योंकि वर्चुल यह आपका सिस्टेम में कोई इफेक्ट नहीं करेगा अब इसको जब चाहे डिलीट भी कर सकते हो कोई बात नहीं यह जो डिफॉल्ट है वही कर देना अब यहां पर आप एरो की से यस में लाना और एक बात देख लेना सब अब यहां पर इंग्लीज पर सकते हो वहां पर लिखाई होगा आप उसके मुताबिक यह अपनी मुट्जी से दे सकते हो कोई लिख कर नहीं जैसे कि मैं बोल ला दिये वर्चुलाइजेशन में रन हो रही है तो आपका सिस्टेम में कोई फर्क नहीं पड़ेगा जैसे कि म यह सब पैरोड का फाइल है तो यह वर्चुल में रहेगा ठीक है तो यह आपका में सिस्टेम में जैसे कि मेरे विंडोस 10 है इसमें कोई चेंजेस नहीं लाएगा यह से वर्चुल में ही काम करेगा अगर इसको आप डिलीट करना चाहो ति यहां से भी कर सकते हो ठीक है यह यहां पर भी आप जो भी सॉप्टेयर बगर इंस्टॉल करें इस ओएस में उसमें आपका में सिस्टम कुछ फर्क नहीं पड़ेगा इसको छोड़ देते कुछ टाइम के लिए सो इंस्टॉल हो जाने के बाद अब यह एक नॉटिफिकेशन आएगा आपको जहां पर आपको यह दबाना है फिर यहां पर जो डिवाइस से हो सिलेक्ट करना है एंटर दबाना है और यह बेसिकली एक बूट लोड और इंस्टॉल कर रहा है यहां पर जिससे यह ओएस तो अब ज्यादा तक हमारा काम होई गया फिनिसिंग हो रहा है अब इस्टॉलेशन ओके सिंस्टॉलेशन कम्प्लीट आप हमें कंटिन्यू करना है यह रिबूट करूए ओक आपके अब इस्टॉलेशन कम्प्लीट आओ इस गॉन तो डिवूट कि इसको हम फूल स्क्री में ला लेते हैं कि फर्स्ट टाइम रिबूट होने में थोड़ा ज्यादे ही टेम लिपती है कि इसको कट देना है अभी हमारा पैरटो यह सब इंस्टॉल हो गया है उमझे लगता है कि यह वही वही टूल साथमेटीकल इंस्टॉल कर दिया यहां वर हो रहे हैं तब यह हम एक बार मैनैंवली कर लें डिया वही ख़िया है जाक्राश्य पर राइट क्लिक करना फिर अब यह पर यह री इंस्टॉल भी इंस्टॉल दिखा रहा है मतलब इसका जो VMR टूल से आटमेटिकली पैरोट ने इस्टाल कर लिया है सो हमें ज्यादा दूसरी बार करने की ज़रुवत नहीं है सो एगेन यह पूछ रहा है कि चेक पर अप्डेस यहां पर नो कर दी जा कोई दिक्कत नहीं है हम यह टर्मिनल से करेंगे हम अभी टर्मिनल ओपर लिए टर्मिनल में हमें sudo apt get update दबाना है ठीक है जो यह मुझे पास्व़र पूछ रहा है अभी इसमें क्या होता है क्या-क्या अप्डेस होगा यह चेक करता है क्या क्या update करना होगा यहांपर यह command से चेक करता है क्या क्या update करना होगा हमें ठीक है यह command से इसका checking हो गया कि 1000 packages can be upgraded, आप क्या करना होगा हमें, sudo apt इसको अब upgrade में लाना है हमें ठीक है तो यह क्या करेगा, जितना भी 1000 packages अपग्रेड़ेद है ना इसको डाउनलोड करकी इंस्टॉल कर देगा तो यह बहुत टाइम लेगा मुझे लिगता है थाउजन पैकेजेस हो गए तो टाइम तो बहुत लेगा इसमें आउर एक बैसे रिबूट कर लेना तो इस बीडियो में इसेट अप करें हैं बन्हेंस के लिए फिर जाय ते एम्हाजरियों कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो